लीजिए सुनिए देवकीनंदन खत्री के लिखे उपन्यास चंद्रकांता के दूसरे भाग का पच्चीसवां बयान, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में। दूसरे दिन स्नान पूजा से छुट्टी पाकर कुंवर बीरेंद्र सिंह, तेज सिंह, देवी सिंह और ज्योतिषी जी फिर उस खंडहर में घुसे, सिरका साथ में लेते गए। कल जो पत्थर निकला था, उस पर जो कुछ लिखा था, फिर पढ़ के याद कर लिया और उसी लिखे के बमूजिब काम करने लगे। बाहर दरवाजे पर बल्कि खंडहर के चारों तरफ़ पहरा बैठा हुआ था। बगुले के पास गए। उसके सामने की तरफ़ जो सफ़ेद पत्थर ज़मीन में गड़ा हुआ था, जिस पर पैर रखने से बगला मुँह खोल देता था, उखाड़ लिया। नीचे एक और पत्थर कमानी पर जड़ा हुआ पाया। सफ़ेद पत्थर को सिरके में खूब बारीक पीसकर बगुले के सारे बदन में लगा दिया। देखते देखते वो पानी होकर बहने लगा। साथ ही इसकी खुशबू सी फैलने लगी। दो घंटे में बगुला गल गया। जिस खंभे पर बैठा था, वो भी बिल्कुल पिघल गया। नीचे की कोठरी दिखाई देने लगी, जिसमें उतरने के लिए सीढ़ियाँ थीं और इधर उधर बहुत से तार और कलपुर्जे वगैरह लगे हुए थे। सभी को तोड़ डाला और चारों आदमी नीचे उतरे। भीतर ही भीतर उस कुएँ में जा पहुँचे, जहाँ हाथ में किताब लिए बुढ़ा आदमी बैठा था। सामने एक पत्थर की चौकी पर पत्थर ही के बने रंग बिरंगे फूल रखे हुए थे। बाजू पकड़ते ही बुढ़े ने मुँह खोल दिया। तेज सिंह से काफूर लेकर कुमार ने उसके मुँह में भर दिया। घंटे भर तक ये लोग उसी जगह बैठे रहे। तेज सिंह ने एक मशाल खूब मोटी पहले ही से बाल ली थी। जब बुढ़ा गल गया, किताब ज़मीन पर गिर पड़ी, कुमार ने उसे उठा लिया। उसकी जिल्द भी जिस पर कुछ लिखा हुआ था, भोजपत्र ही की थी। कुमार ने पढ़ा, उस पर यह लिखा हुआ पाया, इन फूलों को भी उठा लो, तुम्हारे अय्यारों के काम आवेंगे। इनके गुण भी इसी किताब में लिखे हुए हैं। इस किताब को डेरे में जाकर पढ़ो, आज और कोई काम मत करो। तेज सिंह ने बड़ी खुशी से उन फूलों को उठा लिया जो गिनती में छह थे। उस कुएँ में से कोठरी में आकर ये लोग ऊपर निकले और धीरे धीरे खंडहर के बाहर हो गए। थोड़ा दिन बाकी था जब कुंवर बीरेंद्र सिंह अपने डेरे में पहुँचे। ये राय ठहरी कि रात में इस किताब को पढ़ना चाहिए। मगर तेज सिंह को ये जल्दी थी कि किसी तरह फूलों के गुण मालूम हो। कुमार से कहा, इस वक्त इन फूलों के गुण पढ़ लीजिए, बाकी रात को पढ़िएगा। कुमार ने हंसकर कहा, जब कुल तिलिस्म टूट लेगा, तब फूलों के गुण पढ़े जाएँगे। तेज सिंह ने बड़ी खुशामद की। आखिर लाचार होकर कुमार ने जिल्द खोली। उस वक्त सिवाय इन चारों आदमियों के उस खेमे में और कोई न था। सब बाहर कर दिए गए। कुमार पढ़ने लगे।
फूलों के गुण। पहला, गुलाब का फूल। अगर पानी में घिसकर किसी को पिलाया जाए तो उसे सात रोज तक किसी तरह की बेहोशी असर न करेगी। दूसरा, मोतिये का फूल। अगर पानी में थोड़ा सा घिसकर किसी कुएं में डाल दिया जाए तो चार पहर तक उस कुएं का पानी बेहोशी का काम देगा, जो पिएगा बेहोश हो जाएगा। इसकी बेहोशी आध घंटे बाद चढ़ेगी। दो ही फूलों के गुण पढ़े थे कि तीनों अय्यार मारी खुशी के उछल पड़े। कुमार ने किताब बंद कर दी और कहा, बस अब न पढ़ेंगे। अब तेज सिंह हाथ जोड़ रहे हैं, कस्बे देते जाते हैं कि किसी तरह परमेश्वर के वास्ते पढ़िए। आखिर ये सब आप ही के काम आवेगा। हम लोग आप ही के तो ताबेदार हैं। थोड़ी देर तक दिल लगी करके कुमार ने फिर पढ़ना शुरू किया। तीसरा, और हुर का फूल। पानी में घिसकर पीने से चार रोज तक भूख न लगे। चौथा, कनेर का फूल। पानी में घिसकर पैर धो ले तो थकावट या राह चलने की सुस्ती निकल जाए। पांचवां, गुलदावदी का फूल। पानी में घिसकर आंखों में अंजन करे तो अंधेरे में दिखाई दे। छठवां, केवड़े का फूल। तेल में घिसकर लगावें तो सर्दी असर न करे। अगर पानी में रगड़ कर लगावें तो गर्मी या धूप असर न करे। कत्थे के पानी में घिसकर किसी को पिलाएं तो सात रोज तक किसी किस्म का जोश उसके बदन में बाकी न रहे। इन फूलों को बड़ी खुशी से तेज सिंह ने अपने बटुए में डाल लिया। देवी सिंह और ज्योतिषी जी मांगते ही रहे, मगर देखने को भी न दिया। अभी आप सुन रहे थे देवकीनंदन खत्री के लिखे उपन्यास चंद्रकांता के दूसरे भाग का पच्चीसवां बयान, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज में।